नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका Bihari news में। मैं रतन सेन भारती। आज हम बात करेंगे गंजेपन के बारे में या फिर बाल झड़ने की समस्याओं के बारे में। आए दिन हम लोग बाल झड़ने की समस्या से परेशान होते हैं। लोग यह सोचते रहते हैं कि आखिर यह बाल जा कैसे रहा है। कई लोग इसका कारण पानी को भी मानते हैं, लेकिन बता दें कि पटना एम्स के डॉक्टर और आईआईटी के इंजीनियर मिलकर एक ऐसे हेलमेट बना रहे हैं जो गंजापन को दूर करेगा। बताया जा रहा है कि इस हेलमेट को प्रतिदिन तीन घंटे पहनने से नए बाल आने शुरू हो जाएंगे। इस हेलमेट को लेकर यह भी कहा जा रहा है कि यह हेलमेट अपने लिए काफ़ी खास है। जिसका बाल झड़ रहा है या फिर जो गंजेपन के शिकार हैं उनके लिए यह काफ़ी अहम होने वाला है। गंजेपन पर शोध पटना एम्स के न्यूरो फिजियोलॉजी विभाग के डॉक्टर कर रहे हैं। यह शोध एम्स के डिप्टी मेडिकल सुपरिटेंडेंट और neuro physiology professor doctor Yogesh Kumar के नेतृत्व में किया जा रहा है। इसको लेकर योगेश बताते हैं कि भारत में पहली बार स्किन की उस लेयर पर रिसर्च किया जा रहा है जहां बाल उगने के बाद ज़्यादा समय पर रहकर वह कमज़ोर पड़ जाता है। इस रिसर्च में काफ़ी सकारात्मक परिणाम सामने आए हैं। बाल उगाने वाले हेलमेट को लेकर एम्स के डॉक्टर बताते हैं कि हेलमेट में लेजर लाइट के सहारे बाल उगाने की कोशिश की जा रही है, जो हेलमेट बनाने की तैयारी में है। इसमें बत्तीस तरह के लेजर निकलने की और हर लेजर लाइट का अलग-अलग काम होगा। बताया जा रहा है कि हर लेजर लाइट बेहद प्रभावी होगा। डॉक्टर योगेश ने अपने इस शोध के बारे में बताते हुए कहा कि ढेर सारे लोगों के समय से पहले गंजेपन होने की समस्या को देखते हुए शोध करने की प्रेरणा मिली है। उन्होंने कहा कि गंजेपन की समस्या दवाएं दूर नहीं कर पाती। ऐसे में उन्होंने बाल उगने के तीन स्टेज का अध्ययन किया और फिर बाल के झड़ने पर रोक और उसे उन्हें फिर से उगाने की तकनीक पर जो है काम किया। इससे भी समस्या का समाधान निकलकर सामने आया है। उन्होंने बताया कि इंसान के बाल तीन स्टेज में बाहर आते हैं, पहले एनाजन और उसके बाद टेलाजन और फिर जो है केटाजन। बाल सबसे ज़्यादा एनाजन स्टेज में बढ़ते हैं। गंजापन के शिकार लोगों पर शोध किया गया तो पाया गया कि जो गंजे हो जाते हैं उनके एनाजन फेज में कम समय तक बाल रहते हैं। इसके कारण टेला फेज का समय बढ़ जाता है। जिन लोगों में टेलाफेज आ गया है उसे एनाफेज में रिवर्ट किया जाए तो लाभ हो जाएगा, इसका कोई बुरा परिणाम भी नहीं होगा। इस दौरान उन्होंने यह भी बताया कि गंजापन कब होता है। बताया कि गंजापन खून का दौरा कम हो जाने से तब होता है जब उनके खून का दौरा जो है यानी कि मस्तिष्क पे जो है खून अच्छे तरीके से नहीं पहुंच पा रहा। यह एक जो है उन्होंने बड़ा कारण बताया। इसमें बाल बहुत प्रभावी होता है। उन्होंने कहा कि अगर बाल निकलने के तीनों स्टेज सही होंगे तो बाल खुद ब खुद मजबूत होंगे। उन्होंने यह भी कहा कि गंजापन का एक यह भी कारण है कि हमारे बाल एनाजन से टेलाजन में बहुत तेज़ी से परिवर्तन हो जाते हैं। उन्होंने कहा कि इस हेलमेट बनाने में हमने बहुत रिसर्च किया है और बाल के तीनों स्टेप का बारीकियों से ध्यान रखा गया है। योगेश ने कहा कि हम तो किसी भी बीमारी का इलाज कर सकते हैं, लेकिन इसके लिए जो उपकरण बनाना होगा वह कोई इंजीनियर ही बनाएगा। ऐसे में पटना आईआईटी के इंजीनियरों की मदद ली गई, उनकी मदद से हेलमेट तैयार किया जा रहा है जो गंजेपन की समस्या को दूर करेगा। तो एक तरह से कह लें कि पटना में एम्स के डॉक्टर और आईआईटी पटना के इंजीनियर दोनों मिलकर एक ऐसा हेलमेट बना रहे हैं जिससे कि गंजेपन की समस्या जो है वह लोगों की दूर होगी। बहुत लोगों की समस्याएं हैं, उनके बाल झड़ने की समस्या है, गंजेपन की समस्या है, तो डॉक्टर योगेश और पटना आईआईटी के इंजीनियर ने मिलकर जो है गंजेपन को लेकर उसकी समस्या को दूर करने के लिए जो है एक हेलमेट बनाया है, जिसमें उन्होंने कहा है कि तीन से चार घंटे अगर आप उसे रोज़ पहनेंगे तो इससे जो है आपको निजात मिलेगी। बिहार और बिहार से जुड़ी हुई और भी ऐसे ही खबरों के लिए बने रहें Bihari news के साथ। मुझे दीजिए इजाज़त, धन्यवाद।